कहानी शुरू होती है। ये अलीजा है और मॉडल है। ये सुनसान जगह बॉयफ्रेंड के साथ एंजॉय करने आई है। अचानक से अलीजा डर जाती है। सामने दो बंदे खड़े हैं, देखने से शिकारी लग रहे हैं। अलीजा ब्रिन को आवाज़ देती है, वो आता है और कहता है ये मेरे दोस्त है। ब्रिन दोनों को अलीजा से मिलाता है, दोनों इसको घूर कर देखते रहते हैं। अलीजा घबरा कर यहाँ से चली जाती है। केविन और जेम्स पीछे से इसको देखते रहते हैं। रात में सभी टेबल पर बैठकर बातें कर रहे हैं। ब्रिन एक ड्रग्स निकालता है। केविन छीन कर इस ड्रग्स से खेलने लगता है तो ब्रिन गुस्सा होता है, कहता है ये बहुत महंगा है और खतरनाक भी, अगर कोई ये ज़्यादा लेगा तो मर भी सकता है। फिर ब्रिन ड्रग अलीजा को रखने के लिए देता है। अलीजा अंदर चली जाती है और ड्रग नेकलेस के अंदर रख लेती है। फिर बाहर आती है और डांस करने लगती है। वो अभी मस्ती के मूड में है। ब्रिन के पास आती है, ये डांस को मना करता है तो केविन को साथ डांस करने को कहती है। फिर दोनों डांस करने लगते हैं। ब्रिन और जेम्स ये देखकर बहुत कुछ फील कर रहे हैं और वो भी करना चाहते हैं। अब ब्रिन उठता है और अलीजा को उठाकर अपने साथ अंदर लाता है और मज़े करता है। सुबह अलीजा कमरे से बाहर आती है, सब सुनसान है। सामने से केविन आता है और अलीजा को टच करने लगता है। अलीजा आसपास देखती है, पोल में जेम्स सो रहा है। केविन कहता है जेम्स नशे में है और ब्रिन शिकार पर गया है, अब तुम और मैं यहाँ अकेले हैं। अलीजा थोड़ी नर्वस होती है और मोबाइल चलाने लगती है। केविन इसको घूरता रहता है। अलीजा को अजीब महसूस होता है, वो बहाना बनाकर रूम में चली जाती है। अब अलीजा कमरे में कपड़े चेंज कर रही है, पीछे से केविन इसको देख रहा है। अलीजा जैसे ही मुड़ती है डर जाती है। केविन माफ़ी मानता है, ये कहती है मैं डर गई थी। अब दोनों साथ बैठते हैं। केविन कहता है क्या मैं तुम्हें पसंद हूँ? ये सुनकर अलीजा हैरान होती है, कहती है तुम छोटे हो, मुझे लंबे लड़के पसंद है। केविन हैरान होता है और दोनों जोर से हंसने लगते हैं। अलीजा दूर जाती है। केविन कहता है कल रात को क्या मैं छोटा नहीं था जब तू मुझसे चिपक कर डांस कर रही थी और मुझे ललचा रही थी। फिर केविन गलत जगह टच करने लगता है। अलीजा को टर्न करके पैंट उतारने लगता है। इतने में दरवाज़ा खुलता है और सामने जेम्स है। केविन कहता है हमको अकेला छोड़ दे, हम दोनों बिजी हैं। तो जेम्स यहाँ से चला जाता है।
कमरे में केविन जबरदस्ती कर रहा है। अलीजा की जोर जोर से चिल्लाने की आवाज़ आ रही है। जेम्स टीवी की आवाज़ तेज करके पूल में नहाने चला आता है और कमरे में मस्ती हो रही है। कुछ देर बाद ब्रिन घर आया तो कुछ अजीब लगता है। वो कमरे में अलीजा के पास आता है। ब्रिन टच करता है तो अलीजा डरती है। वो गुस्सा होता है और बाहर आके अपने दोस्तों को डांटता है। कुछ देर बाद ब्रिन अलीजा के पास आता है, कहता है अब सब ठीक है, केविन माफ़ी मांग रहा है। मगर अलीजा कहती है मुझे यहाँ से जाना है, चौपा बुलाओ, मुझे यहाँ नहीं रहना है। ब्रिन को इतने जिद पर गुस्सा आता है और वो अलीजा को थप्पड़ मारता है, वो गिरती है। फिर अलीजा उठकर भागने लगती है। ब्रिन पीछे भागता है। केविन जेम्स दोनों को देख रहे हैं। ये दोनों भी पीछे भागते हैं। अलीजा भागे जा रही है, ये तीनों इसके पीछे भाग रहे हैं। अलीजा एक जगह रुक जाती है, रास्ता खत्म, आगे खाई है। ये तीनों भी यहाँ आते हैं, सब घबराए हुए हैं। ब्रिन कहता है मोबाइल दो, वो कॉल करके चौपा को यहाँ बुलाने लगता है। अलीजा से कहता है चौपा आ रहा है, चलो वापस, और मुड़ जाता है। अलीजा भी रिलैक्स होती है। एकदम से ब्रिन मुड़ता है और अलीजा को धक्का मारता है, वो खाई में गिरती है और लकड़ी में फंस जाती है। ये सभी ऊपर से देखते हैं अलीजा मर गई है। ब्रिन कहता सब भूल जाओ, तुम लोगों की वजह से ये हुआ है। ये दोनों कहते हैं हाँ सब ठीक है, यहाँ से चले जाते हैं। नीचे अलीजा फंसी पड़ी है। कुछ देर बाद अलीजा के जिस्म पर चींटियाँ हो गई है, वो बेहोश है, मगर अचानक से इसको होश आता है। ये हिलने लगती है, दर्द में होती है, खुद को निकालने की कोशिश करती है। अलीजा अपने पास पड़े लाइटर को उठाने की कोशिश करती है, इसको दर्द होता है मगर करती रहती है और लाइटर उठा लेती है। फिर पेड़ के नीचे आग लगाती है। अलीजा बहुत दर्द में है, वो खुद को हिलाकर इस टहनी को तोड़ने की कोशिश करती है। पेड़ जल गया है, वो कामयाब होती है, खुद को छुड़ा लेती है और बेहोश हो जाती है। कुछ देर बाद वो सभी दोबारा देखने आते हैं। अलीजा गाड़ी के आवाज़ सुनकर रेंगने लगती है। वो किसी तरह कोशिश करके छुप जाती है। ये सभी नीचे देखते हैं तो जला हुआ पेड़ दिखता है। इन्हें अलीजा दिखाई नहीं देती, वो नीचे छुपी हुई है। फिर सभी नीचे जाने लगते हैं। रात को सभी खाई के नीचे अलीजा को देखने आते हैं। देखते हैं पेड़ जला हुआ है और खून के निशान जा रहे हैं। वो खून का पीछा करते हुए नदी के किनारे आते हैं। यहाँ से सब अलग हो जाते हैं। अलीजा पानी में भाग रही है, पीछे से बाइक की आवाज़ आती है, वो पानी में छुप जाती है। फिर पानी से निकलकर जेम्स के पीछे आती है और धीरे धीरे आगे बढ़ती है। अलीजा गन उठाकर जेम्स पर तानती है, वो माफ़ी मांगने लगता है, मगर अलीजा ट्रिगर दबाती है, गन में गोली नहीं है। जेम्स इसको मार के गिरा देता है और फोन से केविन को बता देता है। ये खुश और रिलैक्स होता है। जेम्स अलीजा को मारने लगता है, बार बार पानी में डुबाता है। अलीजा अचानक चाकू निकाल लेती है।
फिर अगली बार जेम्स पर हमला करती है और दोनों आंख फोड़ देती है। जेम्स तड़पता है और मर जाता है। अलीजा करीब आती है और आंख से चाकू निकाल लेती है। कार में केविन एंजॉय कर रहा है। अलीजा इस सुरंग में रात गुजारने का इरादा करती है। अपना जख्म देखती है तो बहुत दर्द होता है। वो रोने लगती है। इतने में याद आता है इसके पास ड्रग है। वो फौरन इस ड्रग को लेती है, मगर कड़वा है तो थूकती है, लेकिन दर्द कम करने के लिए थूका हुआ वापस खा लेती है। अब ड्रग असर करता है, इसको कई आवाज़ें सुनाई देती है। ये पागल होती है और दर्द महसूस नहीं होता। अब अलीजा चाकू गर्म करती है और जख्म काटने लगती है। इसको कुछ महसूस नहीं होता। फिर धीरे से इस लकड़ी के टुकड़े को निकालती है और स्टील के केन को काटने लगती है। फिर इसको गर्म करके जख्म पर रखती है, हल्का सा चिल्लाती है और फिर सो जाती है। सुबह केविन नदी में हाथ धो रहा है। इतने में जेम्स की लाश देखकर डरता है, घबराकर पानी में गिरता है। ब्रिन यहाँ आता है। केविन कहता है सब तेरी वजह से हुआ है। ब्रिन मुक्का मारता है। केविन नीचे गिरता है और खूनम खान होता है। ब्रिन यहाँ से जाने लगता है, साथ में केविन भी जाता है। यहाँ अचानक से अलीजा की आंख खुलती है। वो देखती है पेट पर ईगल बन गई है और जख्म छुप गया है। फिर वो खड़ी होती है और गन लेके बाहर जा रही है। इतने में सामने ब्रिन आता है। अब अलीजा घबरा जाती है। ब्रिन गन लोड करता है और अलीजा का सर उड़ा देता है टुकड़े टुकड़े। एकदम से अलीजा की आंख खुलती है। ये एक सपना था। वो बहुत घबरा और डर जाती है। अलीजा पूरी तरह तैयार होकर सब सामान साथ लेकर गुफा से बाहर आती है। हर तरफ रेगिस्तान है। ये चारों तरफ देखती है, कुछ नजर आ जाए तो कार नजर आती है। अब अलीजा कार का पीछा करने लगती है। यहाँ पेट्रोल खत्म होता है। जेम्स भरने को उतरता है। अलीजा निशाना लगाने लगती है। कुछ देर की कोशिश के बाद गोली चलती है, मगर गोली सर की जगह कंधे पर लगती है और अलीजा खुद भी गिर जाती है। फिर खड़ी होती है और निशाना लगाती है, मगर जेम्स यहाँ नहीं है। ये आगे बढ़ती है, कार के पास आती है। जेम्स नजर नहीं आता। खून के निशान का पीछा करती है, आगे जा रही है। जेम्स भाग रहा है। वो मोजे से जख्म का खून रोकता है और छुप जाता है। अलीजा खून के पीछे आ रही है, मगर आगे खून नहीं, जूता पड़ा है, लेकिन अलीजा आगे बढ़ती जा रही है। पीछे जेम्स निकल आता है, बहुत दर्द में है। वो निशाना लगाकर फायर करता है। अलीजा जमीन पर गिरती है। अलीजा का कान कट गया, इसको कुछ सुनाई नहीं आता। वो बहुत दर्द में है और खड़ी होती है, भागती है। पीछे से जेम्स गोलियां बरसाए जा रहा है। अलीजा भागते हुए रास्ते में कांच के टुकड़े फेंक देती है। जेम्स को भागते हुए टुकड़ा पैर में घुसता है, वो गिरता है और जोर से चिल्लाने लगता है। अलीजा भागती रहती है। फिर जेम्स पैर से टुकड़ा निकालने की कोशिश करता है, मगर बहुत दर्द होता है। फिर भी वो जख्म में उंगली डालकर ढूंढता है और टुकड़ा निकालकर पागल की तरह हंसने लगता है।
फिर कार में वापस आता है। इतने दर्द में है कि कार स्टार्ट नहीं कर पाता, मगर पागल होता है अलीजा को मारने को। दूसरी तरफ अलीजा भाग रही है, एक जगह रुककर जेम्स का इंतजार करती है। जेम्स गुस्से में अलीजा को उड़ाने बढ़ रहा है। अलीजा गोली चला रही है लेकिन जेम्स को एक भी नहीं लगी। जेम्स फुल स्पीड में अलीजा के करीब आ गया है। इतने में गोली जेम्स के सर पर लगी और कार अलीजा के साइड से निकल गई। अब अलीजा गुस्से में कार की तरफ आगे बढ़ती है। वो देखती है जेम्स मर गया तो नीचे फेंक कर कार लेकर चली जाती है। यहाँ ब्रिन शावर ले रहा है। अचानक कुछ महसूस होता है। ब्रिन गन लेकर देखने जाता है। ब्रिन पूरे घर की तलाशी लेता है मगर कहीं कुछ नजर नहीं आता, कोई नहीं होता। वो थक कर बैठता है तो टीवी चालू होती है। वो डरता है, फिर रिमोट उठाकर जैसे ही मुड़ता है तो शॉक होता है। ब्रिन के सामने अलीजा खड़ी है, हाथ में गन है। दोनों एक दूसरे को देखते रहते हैं। ब्रिन कुछ कहने वाला है मगर अलीजा गोली चला देती है। ब्रिन नीचे गिरता है और बुरा घायल हुआ है। अब दोनों एक दूसरे पर गोलियां चलाने लगते हैं। अलीजा रुकती नहीं है। ब्रिन रेंगते हुए अंदर चला जाता है। फिर अलीजा जाने लगती है, खून का पीछा करती है। ब्रिन का जख्म घिरा है, वो तकलीफ में खड़ा है, अलीजा का इंतजार कर रहा है। अलीजा मोड़ पर आकर रुक जाती है। दोनों इंतजार करते हैं। अलीजा आगे बढ़ती है तो खून बहता हुआ दिखता है। वो फौरन रुकती है और पीछे मुड़ जाती है, वापस जाने लगती है। ब्रिन भी आगे बढ़ता है, देखता है कोई नहीं है। फिर दोनों एक दूसरे के आगे पीछे घूमते रहते हैं। अब अलीजा को कुछ गिरने की आवाज़ आती है। यहाँ ब्रिन पन्नी से जख्म का खून रोकता है, फिर आगे बढ़ता है और टकराता है। ये आवाज़ सुनकर अलीजा घबराती है और आगे बढ़ने लगती है। अलीजा को सामने ब्रिन दिखता है, वो फायर करती है। ब्रिन भी फायर करने लगता है मगर गोलियां खत्म तो भागता है। अलीजा पीछे भागती है और घबराहट में खून में फिसल कर गिरती है और गन हाथ से निकल जाती है। अलीजा कोशिश करती है गन उठाने की मगर खून में फिसलती रहती है। पीछे से ब्रिन आता है और गन से मार के बेहोश करता है। अलीजा थोड़े होश में होती है, वो गन उठाने की कोशिश करती है मगर ब्रिन उठाकर गला पकड़ लेता है। ब्रिन अलीजा को गालियां देने लगता है। वो ब्रिन के जख्म में उंगली घुसाती है, दर्द की वजह से ब्रिन छोड़ देता है। अलीजा नीचे गिरती है और गन उठाती है। जैसे ही मुड़ती है ब्रिन ऊपर आता है, गन लोड करती है। दोनों एक दूसरे को देखते हैं। अलीजा ब्रिन को उड़ा देती है और आराम से लेट जाती है। फिर उठती है, यहाँ से बाहर आती है, पूल की तरफ जाने लगती है और बदला पूरा होता है। ऐसी और वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो।